दोस्तो एक बार फिर से आपका स्वागत है परजापती न्यूज में दोस्तो आप सभी लोगों ने ट्रेन में सफर तो किया होगा ट्रेन में सफर करने के दोरान आप सभी लोगों के मन में एक सवाल जरूर आता होगा कि अगर ट्रेन का ड्राइबर सो जाए तो क्या होगा जी हाँ दोस्तो ट्रेन का ड्राइबर सो जाए तो क्या होगा दोस्तो आपको बता दें यहाँ ज़्यादातर माल गारी चालकों के साथ होता है क्योंकि दोस्तों लंबी दूरी की यात्रा या फिर बहुत धीरे यात्रा करने से अक्सर ऐसा होता है दोस्तों ट्रेन ड्राइवर भी मनुसी है निन उन्हें भी आ सकती है तो दोस्तों यहाँ सबसे बड़ी बात यह है कि यदि ट्रेन ड्राइबर सोच आए तो क्या होगा तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं आप सभी लोग इस वीडियो को लास तक देखते रहिए लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आप से एक छोटी सी रिक्वेश्ट है वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सस्क्राइब बटन दिख रहा होगा उस पे क्लिक कर लें और साइट में बेल का आइकॉन दिख रहा होगा उस पे भी क्लिक कर लें और दोस्तो वीडियो को लाइक करके हमारा motivation बढ़ाए और वीडियो को share भी कर दें दोस्तो हम में से सभी लोग ट्रेन में अक्सर सफर करते रहते हैं और इसी दोरान हमारे मन में ट्रेन से सम्बंदिद कई सवाल उठते रहते हैं लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि अगर चलती ट्रेन का ड्राइबर लोको पाइलट सोच जाय तो क्या होगा अब आप सोच रहे होंगे कि अगर चलती ट्रेन का ड्राइबर सोच जाय तो बहुत बड़ी दुरगटना हो सकती है वैसे आपका सोचना भी सही है लेकि आपको बतादे कि railway ने इसका उपाई भी खोज रखा है चलिए जानते हैं कि अगर train driver सो जाता है तो क्या होगा सब से पहले आपको बतादे कि train में driver लोको पाइलिट के अलावा assistant driver गोता है अगर train का driver सो जाता है या किसी वज़े से बेहोस हो जाता है तो assistant driver उसे जगाएगा और अगर वो जगता नहीं है तो वह train को अगले station पर लाकर रोक देगा और इनके बारे में station master को बताएगा फिर station master किसी दूसरे driver का इंतिजाम करेगा दोस्तो अब आपके मन में एक और सवाल आ रहा होगा कि अगर driver और assistant driver दोनों ही सो जाते हैं तो उस condition में क्या होगा तो आपको बता दे कि इस इस्तिथी से निपटने के लिए train के engine में vigilance control device लगी होती है बता दे कि इस device इस बात का ध्यान रखती है कि अगर train ने एक minute के अंदर स्पीड बढ़ाने के लिए throttle को नहीं बढ़ाया और न स्पीड घटाने के लिए throttle को कम किया और ना ही brake लगाया और होरन भी नहीं बजाया तो 17 सकंड के अंदर एक audio visual induction आता है और तब train driver को उसको एक बटन दबा कर सुईकार करना होता है या बताना होता है और अगर वो ऐसा नहीं करता है तो अगले 17 सकंड के अंदर में train में automatic brake लगना सुरू हो जाएगा और एक किलो मीटर के अंदर train रुख जाएगी और साथ ही साथ आपको बता दें train में लगे इस device को dead man hand कहते हैं तो इस तरह Indian railway किसी बड़े हासे को होने से रुखती है अब दोस्तों आपको भी अच्छे से समझ में आ गया होगा कि अगर train driver सोच आता है तो क्या होगा चलिए दोस्तों भारती rail के बारे में कुछ रोचक जानकारी बता देते हैं जो आपको जान लेना बहुत जरूरी है आपको बता दें 16 अप्रैल 1953 को भारती railway मुंबई से ठाड़े के तरब चली थी और इस दिन सारोजनिक आवकास घुसित किया गया था भारती railway एसिया का सबसे बड़ा rail network है दुनिया में इसका दूसरा इस्थान है जी हाँ दोस्तो भारती railway दुनिया के दूसरे इस्थान पर है और दोस्तो आपको बता दें Economic Magazine के अनुसार भारती railway में सबसे अधिक करमचारी है जी हाँ दोस्तो भारती railway में सबसे अधिक करमचारी काम करते हैं पर साइद आपको नहीं मालुम होगा नई दिल्ली railway station को Guinness Book of World Record में इस्थान दिया गया है और आपको बता दें, railway में toilet बनने में 50 साल लग गय थे इस बात के लिए ओखिल चंदर सेन को पूरा स्रे जाता है जिनोंने भारती railway को एक गुसे में पत्र लिखा था उसके बाद भारती railway में toilet बनाया गया और आपको बता दें, एक passenger train में 4 आपतकालिंग निकास दुआर होता है दोस्तों क्या आपको मालूम है, नौपूर railway station दो राजी में पढ़ता है पहला महराष्ट और दूसरा गुजरात और आपको बता दें, भारत की पहली passenger train में 14 डिब्बे थे और इस train में 400 यात्रियों ने सफर किया था क्या आपको पता है, भारत की पहली passenger train में 3 engine थे जिसका नाम था, सिंध, मुलतान और सहीद दोस्तों आपको बता दें, भारत में करीब 7,000 से भी जादा railway station है आरती railway हर रोज करीब 14,300 train को चलाती है जिसमें 1,5 करोड यात्री सफर करते हैं और 13,00,000 समान को ले आने जाने का काम करती है दोस्तों भारती rail के बारे में आपका क्या कहना है नीचे comment box में comment करके हमें जरू बताएं और इस वीडियो को एक like कर दें जिससे हमारा motivation बढ़े और आपके लिए ऐसी ही वीडियो बना कर लाते रहें वीडियो को share भी कर दें ताकि सबी लोगों तक ए वीडियो पहुँच जाए मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नहीं जानकारी के साथ तब तक जै हिंच जै भारत दोस्तो आपके स्क्रीन पे दो और वीडियो दिख रही है देखने के लिए स्क्रीन पे क्लिक करें दोनों वीडियो काफी अच्छी है